यूपी के अमेठी में जनता की सुविधा के लिए रेलवे विभाग द्वारा बनवाए गए अमेठी संग्रामपुर रेलवे अंडर पास में पानी भर जाने के कारण जनता का आवागमन बंद हो चुका है इस अपात स्थिती में भी उधर से जाना जान चोके में डालने का काम रहता है बारिश के समय में पानी भर जाने से निकासी की विवस्ता न करना रेलवे विभाग की लापरवाही ही दिखा रहा है जबके उस अंडरपास को बनाने में विभाग द्वारा 45 लाख रुपे खर्च किया जा चुका है समस्या को देखते हुए सामाजिक कारेकरता प्रा जलतिवारी ने अपने अने साथियों के साथ अमेठी रेलवे स्टेशन अधिक्षक को रेल मंत्री प्यूश गोयल के नाम एक मांग पत्र सौंप उस समस्या को गंभीरता पूरवक्त रेकर निदान करने की मांग की है अमेठी से समर बहदूर सिंग अमेठी से समस्पल्ग करने लिदा तर लेल मंत्री तर अभार्व करने से समस्पल्ग मंत्री प्यूर्ब धियूर्ण को बचलच ओंग